तो दोस्तों आज ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 2023 मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलिटिलिटी हमें देखने को मिला। साथ ही साथ मार्केट थोड़ा सा करेक्शन भी हुआ है। जैसे कि आप आप देख सकते हो शुरुआत के समय पे थोड़ा बहुत गैप ओपनिंग होने के बावजूद भी देखिए निफ्टी पहले ऊपर की तरफ 17,924 पॉइंट पे यहाँ पे मूव किया, रेजिस्टेंस फेस किया, फिर देखिए एकदम से गिरावट लगभग 17,800 के आसपास सपोर्ट मिला, फिर देखिए ऊपर की तरफ मूव करने की कोशिश, फिर से और एक बार रेजिस्टेंस फेस किया और एट द एंड थोड़ा नीचे आके यहाँ पे मार्जिनल क्लोजिंग दिया लगभग 17,826 पॉइंट पे, यानी एट द एंड कोई बहुत बड़ा गिरावट या तेजी हमें निफ्टी फिफ्टी में देखने को नहीं मिला, एकदम ही मार्जिनल क्लोजिंग हुआ आज निफ्टी के अंदर। तो इसके पीछे जो मेन रीज़न है कि एक तो जो कि सबसे वेटेज वाला सेक्टर यानी बैंक निफ्टी के अंदर कोई बहुत बड़ा चेंजेस देखने को नहीं मिला, मतलब निफ्टी फिफ्टी के साथ साथ आज बैंक निफ्टी भी मार्जिनल क्लोजिंग दिया। साथ साथ जो फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर है यहाँ पे हमें थोड़ा बहुत पॉजिटिव देखने को मिला, फिर भी यहाँ पे भी मार्जिनल क्लोजिंग हुआ। बाकी बात करें रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर भी आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। उसको छोड़ के देखिए एफएमसी सेक्टर को छोड़ के बाकी सारी सेक्टर, चाहे हम बात करें IT sector, media sector, metal sector, pharma sector, PSU bank, private bank, realty sector, almost सारी सेक्टर दोस्तों आज कहीं ना कहीं गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, साथ ही साथ ग्लोबल मार्केट का कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स, साथ ही साथ डोमेस्टिक मार्केट का कुछ इंपॉर्टेंट डेटाज, यानी आज जो कारोबार देखने को मिला एफआईज और डीआईएस द्वारा, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए एक एक करके न्यूज़ को कवर करते हैं। तो सबसे पहला बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ दोस्तों अदानी ग्रुप के ऊपर। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है आज से लगभग एक महीने पहले हमने देखा था हिंडनबर्ग रिसर्च की तरफ से बेसिकली दो एलिगेशन लाया था, एक था स्टॉक मैनिपुलेशन, दूसरा था टैक्स मैनिपुलेशन के ऊपर। आज से लगभग दो दिन पहले हमने ये भी देखा कि गौतम अदानी जी का जो बड़े भैया है विनोद अदानी के ऊपर फोर्ब्स मैगजीन ने दोस्तों एक एलिगेशन लाया। और आज की डेट पे दोस्तों अदानी ग्रुप के ऊपर न्यूज़ मैनिपुलेशन का भी एक बहुत बड़ा एलिगेशन आया है। वो कहाँ से? विकीपीडिया की तरफ से। आपको मालूम होगा विकीपीडिया। तो देखिए न्यूज़ का आर्टिकल्स कुछ ऐसा है कि Wikipedia's online newspaper written and edited by community member has published a report claiming that their investigations reveal that Adani Group employed undeclared, इस लाइन को थोड़ा गौर से पढ़ना, Adani Group employed undeclared paid editor to write and sanitize related Wikipedia pages. तो बेसिकली यहाँ पे इनका ये कहना है कि जो विकीपीडिया का जो न्यूज़ वगैरह है उसको दोस्तों छेड़खानी किया है, जो कि एम्प्लॉयड बट अनऑफिशियल, ध्यान से समझना इस वर्ड को, एम्प्लॉयड अनडिक्लेयर्ड मतलब अनडिक्लेयर्ड पेड, जो कि आप बोल सकते हो कि यहाँ पे एम्प्लॉयड, जो कि यहाँ पे छेड़छाड़ किया। तो दोस्तों ये सब के साथ साथ ये भी एक बहुत बड़ा एलिगेशन लगा है कहीं ना कहीं अदानी ग्रुप के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये न्यूज़ छपा है आज द वेयर की वेबसाइट पे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों आपके सामने है कि Sensex Nifty and flat in choppy session ahead of Fed minutes. तो जैसे कि आपको मैं पहले भी इन्फॉर्म किया था कि इसी ट्रेडिंग वीक पे दो बड़े इवेंट होने जा रहा है। एक होगा आपका थर्सडे के दिन, थर्सडे के दिन क्या होगा, कि जो यूएस का जो सेंट्रल बैंक है यानी फेडरल रिजर्व का एफओएमसी मिनट्स उसका आउटकम निकलेगा। उसके ठीक पहले दिन मतलब वेडनेसडे बुधवार के दिन दोस्तों, कल ध्यान रखना, कल एमपीसी मतलब इंडिया का जो सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो एमपीसी का मीटिंग का मिनट्स उसका भी कल आउटकम निकलेगा। तो ये बड़े बड़े दोस्तों जो इवेंट है और इसके थ्रू आपको मालूम पड़ेगा चाहे यूएस के अंदर हो चाहे इंडिया के हो अंदर हो, आगे कितना पर, परसेंट जो कि रेपो रेट हाइक कर सकता है जो कि सेंट्रल बैंक द्वारा। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को भी मार्केट कल रिएक्ट जरूर करेगा और कहीं ना कहीं इसका इंपैक्ट हमें ऑलरेडी यूएस मार्केट के अंदर देखने को मिल गया, जो कि आगे चल के हम देखेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूं, तो बहुत सारे हमारे व्यूअर्स ने कमेंट में बोल रहा था कि इसका जो कि नोटिफिकेशन नहीं मिला यूट्यूब की तरफ से, तो मैंने सोचा चलो ठीक है और एक बार मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है आज की डेट पे जो इंडियन share market का जो टाइमिंग है लगभग सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पे ओपन होता है और वो क्लोज होता है दोपहर साढ़े तीन बजे पे, राइट। तो यहाँ पे दोस्तों सेबी की तरफ से फिर से ये टाइम को एक्सटेंड किया जा सकता है। तो ध्यान से देखना इस न्यूज़ को, ये अपडेट है एनएससी मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का जो मैनेजिंग डायरेक्टर उसके साथ साथ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उनके तरफ से यहाँ पे क्लियर कट स्टेटमेंट दिया कि SEBI has already allowed equity market timing to be extended to 9 AM to 5 PM maximum. तो ये इक्विटी मार्केट के केस में कि 9 बजे से लेकर 5 बजे तक यहाँ पे टाइम एक्सटेंड कर सकता है। इन डेरिवेटिव्स मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शंस के केस में they have allowed 9 AM to 11:55 PM। तो आप समझ सकते हो कि सुबह 9 बजे से लेकर रात अप्रॉक्स 12 बजे तक दोस्तों एफ एन ओ के अंदर दोस्तों आप बाई सेल कर सकते हो। We have not move forward now working with our members and talking their feedback on what need to be done. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट के बारे में आपको क्या लगता है कि ये टाइम एक्सटेंड करने से क्या फ़ायदा मिलेगा इंडियन share market को या नुकसान पहुंचेगा? आप अपना वैल्यूएबल ओपिनियन कमेंट करके जरूर बताना कमेंट बॉक्स में। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे थोड़ा बहुत जांच करना चाहिए क्योंकि हर एक चीज़ का नेगेटिव फैक्टर भी होता है, पॉजिटिव फैक्टर भी होता है। तो जिस वजह से यहाँ पे जो एनएससी की मैनेजिंग डायरेक्टर है उन्होंने क्लियर कट यहाँ पे स्टेटमेंट दिया कि भैया सेबी तो यहाँ पे अलाउड कर दिया, बट हम थोड़ा सा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के अंदर बातचीत करेंगे, करके कुछ ना कुछ आउटकम यहाँ पे देंगे। तो इसके ऊपर अपडेट मैं आपको आगे दे दूंगा जब भी कोई भी अपडेट आ जाएगा एनएससी की तरफ से। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट ग्लोबल मार्केट से कि देखिए अभी यहाँ पे यूएस मार्केट तो ओपन हो चुका है और DOW JONES के अंदर शुरुआत के समय एकदम गिरावट देखने को मिला। जैसे कि अब आप देख सकते हो शुरू में हुआ था यहाँ पे गैप डाउन, उसके बाद देखिए लगातार गिरावट। अभी अगर हम बात करें ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट मतलब यूएस के टाइमिंग के अकॉर्डिंग लगभग 1.56% गिरावट के साथ ट्रेड करा है DOW JONES, ठीक है, जो कि टॉप इंडेक्स है यूएस मार्केट का। नेक्स्ट अगर हम बात करें नैस्डैक का सिचुएशन और भी खराब है। जैसे कि अब आप देख सकते हो सेम टू सेम टाइम पे नैस्डैक भी यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग दिया, 1.89% गिरावट के साथ ट्रेड करा है नैस्डैक और DOW JONES के अंदर भी करीब करीब डेढ़ परसेंट की <clears throat> गिरावट। तो आज क्लोज होने के पहले पहले अगर कोई यहाँ पे रिकवरी नहीं आया तो कहीं ना कहीं दोस्तों इसका इंपैक्ट हमें कल इंडियन मार्केट के अंदर भी देखने का पूरा पूरा चांस है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, आप देखिए इंडियन मार्केट तो क्लोज हो चुका है जैसे कि आपको मालूम है, बट यूरोपियन मार्केट अभी ओपन है। साथ साथ निफ्टी का फ्यूचर जो है वो भी अभी ओपन है। जैसे कि आप देख सकते हो डैक्स जर्मन का मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडेक्स नेगेटिव में ट्रेड करा है, F T S C hundred negative में, C S C forty negative में, यूरो स्टॉक्स फिफ्टी नेगेटिव में, F T S C, M I B, I B X thirty five, ये सारे के सारे जो यूरोपियन कॉन्टिनेंट का टॉप इंडेक्सेस है अभी नेगेटिव में ट्रेड कर रहा है। निफ्टी की फ्यूचर की बात करें तो देखिए आज निफ्टी जहाँ पे क्लोजिंग दिया था आ, मतलब सत्रह हज़ार आठ सौ छब्बीस पॉइंट पे, तो निफ्टी फ्यूचर का पोजीशन थोड़ा सा बेटर है सत्रह हज़ार नौ सौ दो पॉइंट पे, जैसे कि आप, आप देख सकते हो। बाकी बात करें डॉलर इंडेक्स में फिर से हमें गेन देखने को मिला। कमोडिटी मार्केट की बात करें यहाँ पे थोड़ा बहुत हमें ऊपर नीचे देखने को मिला, मतलब कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं। ब्रेंट क्रूड लगभग एक परसेंट गिरावट। बाकी क्रूड ऑयल की बात करें मार्जिनल ट्रेड कर रहा है। बाकी बात करें इंडियन करेंसी तो जैसे कि आप अब देख सकते हो करेंसी का वैल्यूएशन फिर से गिर चुका है। यूएस डॉलर के अगेंस्ट में अभी ट्रेड करा है 82.877, जो कि कल तक हमने देखा था 82.7 समथिंग चल रहा था। अभी जैसे ही डॉलर इंडेक्स का जो यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज हुआ वैसे वैसे हमें इंडियन करेंसी का वैल्यूएशन वो भी गिरता हुआ नजर आया। तो ये तो हो गया ग्लोबल मार्केट का अपडेट, उसके साथ साथ कुछ अपडेट था। अब चलिए हम बात करेंगे आज डोमेस्टिक मार्केट में कैसा कारोबार देखने को मिला, और सच में यहाँ पे चौंका देने वाला कुछ गुड न्यूज़ भी है। जैसे कि अभी तक तो हमने देखा सारे के सारे नेगेटिव न्यूज़ था, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे गिरावट देखने को मिला तो कल उसका इंपैक्ट हो सकता है कि इंडियन मार्केट में भी गिरावट देखने को मिले। बट आज की डेट पे दोस्तों एफ I S की डेटा के अकॉर्डिंग आप देख सकते हो कि बाइंग काफ़ी अच्छा देखने को मिला। टोटल एफ I S ने आज इंडियन मार्केट में परचेस किया पाँच हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ का शेयर और उसके अगेंस्ट में सेल किया टोटल चार हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ का शेयर। तो टोटल जो नेट वैल्यू आज एफ I S द्वारा दोस्तों परचेज देखने को मिला 525 करोड़ का शेयर, जो कि बहुत ही अच्छी बात है कि एफ I S का लगातार बाइंग प्रेशर हमें इंडियन मार्केट में वापसी देखने को मिला, मतलब यहाँ पे लौटता हुआ नजर आया। डी I S की बात करें तो देखिए एफ I S ने थोड़ा बहुत बाई किया, डी I S ने थोड़ा बहुत सेल किया, बहुत ही कम। टोटल बाई किया आज डी डी I S ने पाँच हज़ार तीन सौ अठारह करोड़ का शेयर और उसके अगेंस्ट में सेल थोड़ा सा ज़्यादा किया पाँच हज़ार पाँच सौ तिरपन करोड़ का शेयर। तो टोटल जो नेट सेल आज डी I S ने किया दो हज़ार सॉरी दो सौ पैंतीस करोड़ का शेयर। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों आज एफ I S ने थोड़ा बहुत यहाँ पे ज़्यादा बाई किया 525 करोड़ का शेयर और टोटल अगर हम बात करें नेट वैल्यू वाइज सेल किया डी I S ने 235 करोड़ का शेयर। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों एफ I S का फिर से वापसी इंडियन मार्केट में देखने को मिला, तो ये काफ़ी अच्छी बात है ऑब्वियसली इंडियन मार्केट के लिए। अब बात करेंगे दोस्तों कल अगर निफ्टी के अंदर गिरावट होता है तो कहाँ तक गिर सकता है और कहाँ पे सपोर्ट मिल सकता है और ऊपर की तरफ अगर मूव किया तो कहाँ तक जा सकता है। तो सबसे पहली बात, आज रात में मतलब यूएस मार्केट जो भी प्राइस में यहाँ पे क्लोजिंग दे, चाहे डेढ़ परसेंट गिरावट हो, दो परसेंट गिरावट हो या ऊपर की तरफ रिकवर कर जाए, कल सुबह सुबह इंडियन मार्केट ओपन होने से पहले दोस्तों आपको हमेशा ट्रैक करने के लिए मैं बोलता हूँ DOW JONES का फ्यूचर कहीं ना कहीं दोस्तों इसके ऊपर भी मार्केट बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो DOW JONES का फ्यूचर ट्रैक करना, उसके साथ साथ DOW JONES का फ्यूचर अगर कल सुबह सुबह पॉजिटिव में गया तो इंडियन मार्केट के अंदर भी दोस्तों गेन होने का चांस है, मतलब रिकवर करने का चांस है। इन केस अगर फ्यूचर नेगेटिव में पहुंच गया तो उस केस में इंडियन मार्केट गिरावट होने का ही मोस्ट ऑफ द चांस रहेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कि कहाँ तक गिर सकता है, तो देखिए सबसे पहला जो यहाँ पे सपोर्ट देगा निफ्टी को वह है सत्रह हज़ार सात सौ पचास का लेवल। आज की डेट पे हमने देखा सपोर्ट मिला था आठ सौ पे, तो कल दोस्तों ये सपोर्ट थोड़ा सा नीचे जा सकता है सत्रह हज़ार सात सौ पचास पे, क्योंकि आज एकदम आठ सौ के आसपास ही क्लोजिंग दिया। तो जिस वजह से अगर ये लेवल ब्रेक कर लिया सत्रह हज़ार आठ सौ, तो कल दोस्तों सीधा सीधा सत्रह हज़ार सात सौ पचास तक निफ्टी को सपोर्ट मिल सकता है। इन केस अगर साढ़े सात सौ का जो इंपॉर्टेंट लेवल है निफ्टी का ये ब्रेक किया तो कहीं ना कहीं नेक्स्ट सीधा सीधा जाके रुकेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ के। आई थिंक कि इतना ज़्यादा नीचे जाने का कल चांस काफ़ी कम है। इन केस अगर चला भी गया तो यहाँ पे आपको पहले से प्रिपेयर होना चाहिए। ऊपर की तरफ बात करें तो पहले दो इंपॉर्टेंट यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है। एक आज जहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया थोड़ा बहुत हमने देखा शुरुआत के समय पे आप देख सकते हो सत्रह हज़ार नौ सौ चौबीस तक पहुँच गया था, फिर से थोड़ा नीचे की तरफ मूव हुआ, सत्रह हज़ार नौ सौ फिर से रेजिस्टेंस देगा। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है वो है अठारह हज़ार का लेवल। तो इसी रेंज के आसपास कल निफ्टी फिफ्टी हमें देखने का चांस। अब देखना यह है कि कल मार्केट किस तरफ रहता है। जो भी कुछ अपडेट होगा मैं आपको फटाफट, जैसे कि आज दिया कल भी वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। आपको सिंपल चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करके रखना है। बाकी दोस्तों इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।